लगातार बारिश के कारण बिहार विधानमंडल तीसरी बार पानी से लबालब भर चुका है। आपको बता दें कि मानसून सत्र की शुरुआत हो चुकी है। वहीं बिहार विधानमंडल में तमाम जनता द्वारा चुने विधायक और मंत्री पहुंचे हैं और यहीं से वह बिल बनाया जाता है, उसे पास किया जाता है ताकि बिहार में विकास हो सके। विकास के नाम पर क्या हो रहा है, उसकी पोल अब यह बारिश खोल रही है। जहां आप देख रहे होंगे कि किस तरह से बिहार विधानमंडल, जो लोकतंत्र का मंदिर कहा जाता है, वहां पानी लबालब भर चुका है। तमाम दावे किए जाते हैं। इस बार मानसून में राजधानी पटना में जल जमाव की स्थिति नहीं बनेगी। सदन में सबसे ज्यादा हास्यास्पद स्थिति तो उस वक्त भी आई जब नगर विकास मंत्री व डिप्टी CM Tarkishor prasad ने बुधवार को बिहार विधान परिषद में कहा कि नगर विकास विभाग का पदभार संभालने के बाद नालों की उड़ाही पर सबसे अधिक जोर दिया। यही कारण है कि शहर से पानी जल्द निकल जाता है। कुछ जगहों पर परेशानी है जिन्हें चिन्हित किया जा रहा है और जिस समय वे ये दावा कर रहे थे उसी वक्त बिहार विधानमंडल कैंपस जलमग्न था, पानी से लबालब भरा था। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि कैसे बिहार विधानमंडल का ये जो पूरा क्षेत्र है पानी से भरा हुआ है।